हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है gk ocean यूट्यूब चैनल पर। I welcome you all to GK Ocean YouTube channel. और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मई मंथ के कुछ बहुत ही ImportantDays जो कि आपके आने वाले exam के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए, CurrentAffairs के सेक्शन में एक से दो क्वेश्चन ImportantDays और उनकी थीम से ज़रूर पूछा जाता है। तो आज का हम लोग मई के मंथ के सारे ImportantDays को डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप चाहें तो इस वीडियो का पीडीएफ टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला ImportantDay है हमारा फर्स्ट मई, यानी कि एक मई को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय है जिनेवा, जो कि स्विट्ज़रलैंड में है, यूरोप कॉन्टिनेंट में। और इनके प्रेजेंट टाइम के अध्यक्ष हैं गाय राइडर। और जो इस बार की थीम थी यानी कि विषय था वो था stop the pandemic, safety and health at work can save lives. ठीक है, और इसके साथ ही साथ आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और याद कर लेने हैं, जैसे कि महाराष्ट्र दिवस। महाराष्ट्र दिवस मनाया जाता है एक मई उन्नीस सौ साठ को। वैसे इसकी स्थापना हुई थी कब? महाराष्ट्र दिवस तो मनाया जाता है एक मई को, बट इसकी स्थापना कब हुई थी महाराष्ट्र की? तो ये हुई थी एक मई उन्नीस सौ साठ में। ठीक है, इसी के साथ साथ आपको गुजरात को भी अच्छे से याद कर लेना है। तो एक मई उन्नीस सौ साठ को इसकी भी स्थापना हुई थी, दोनों साथ में ही। ठीक है, एक मई याद कर लेना है। ये सारे फैक्ट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ अगर महाराष्ट्र की बात आती है तो आपको ये भी याद कर लेना है, जैसा कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ, प्याज और काजू के उत्पादन में महाराष्ट्र नंबर वन पर है। और बात करें गुजरात की तो मूंगफली के उत्पादन में गुजरात नंबर वन पर आता है। नेक्स्ट डे है हमारा इम्पोर्टेंट, वो है तीन मई। देखिए, तीन मई को मनाया जाता है प्रेस स्वतंत्रता दिवस। ठीक है, इसकी इस बार की जो थीम थी वो थी journalism without fear and favour. ठीक है, ताकि जो भी हमारे जो जर्नलिस्ट हैं वो अपना काम स्वतंत्रता से कर सकें, इसके लिए तीन मई को प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि भारत के संविधान में प्रेस स्वतंत्रता के बारे में किस आर्टिकल में बताया गया है। ठीक है, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप लोग ज़रूर दीजिएगा। नेक्स्ट है चार मई। देखिए, चार मई को मनाया जाता है कोल माइनर्स डे। ठीक है, कोल माइनर्स डे मनाया जाता है फोर्थ मई को, चार मई को। अगला है आठ मई। ठीक है, आठ मई को क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड रेड क्रॉस डे। ठीक है, विश्व रेड क्रॉस दिवस। देखिए, इसकी स्थापना हुई थी अट्ठारह सौ तिरसठ ईस्वी में, हेनरी डुएनेंट ने की थी और ये जिनेवा में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय ऑब्वियस सी बात है जिनेवा में है, और जिनेवा जैसा कि मैंने बताया स्विट्ज़रलैंड में है, आफ्री यूरोप कॉन्टिनेंट में। इसे तीन बार से नोबल शांति पुरस्कार भी मिला है। ठीक है, तीन बार नोबेल शांति पुरस्कार मिला है। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है कि युद्ध या कोई भी विपदा के समय में कठिनाइयों से राहत दिलाना। देखिए, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसको अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। नेक्स्ट ImportantDay है नौ मई, ठीक है, नाइन्थ मई। देखिए, नाइन्थ मई को मनाया जाता है वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे, यानी कि यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, मनाया जाता है विश्व पक्षी प्रवासी दिवस। जो इस बार का थीम था ये आपको याद कर लेना, ये बहुत ही न्यूज़ में था तो आपको इस वाले को तो बहुत अच्छे से याद कर लेना है। तो इस बार का जो थीम थी वो था बर्ड्स कनेक्ट आवर वर्ल्ड, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, अच्छे से आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट है आपके सामने दस मई। देखिए, दस मई को जो कि मदर्स डे मनाया जाता है, बट आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये भी याद कर लेना है कि मई के दूसरे रविवार को, ठीक है, वो कोई भी डेट हो सकती है, मगर जो मई का दूसरा संडे यानी कि दूसरा रविवार होता है उस दिन मदर्स डे मनाया जाता है, मातृ दिवस। अगला है ग्यारह मई, ठीक है, देखिए ग्यारह मई को क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस यानी कि नेशनल टेक्नोलॉजी डे, ठीक है। टेक्नोलॉजी क्षेत्र में भारत की उपलब्धियों को लेकर ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। और साथ ही साथ आपको याद कर लेना है कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसी दिन पोखरण, जो कि राजस्थान में है, में सफल परमाणु परीक्षण करने के बाद भारत परमाणु क्लब में शामिल होने वाला सिक्स कंट्री यानी कि छठा देश बन गया था। राजस्थान भारत का सबसे बड़ा स्टेट है, जयपुर है इसकी कैपिटल। अगला ImportantDay है आपके सामने बारह मई, ठीक है, इस दिन मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस दो हज़ार, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी की थीम क्या थी, ये थी nursing the world to health, ठीक है, जो विश्व स्तर पर नर्सों की भूमिका पर केंद्रित है। यह दिन स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में नर्सों के महत्व पर प्रकाश डालता है। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस फ्लोरेंस नाइटिंगेल की जयंती का प्रतीक है। इसको आपको बहुत ही अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है। ट्वेल्थ में इंटरनेशनल नर्स डे, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, थीम आपको अच्छे से याद कर लेनी है। नेक्स्ट डे आपके सामने फिफ्टींथ ऑफ मे यानी कि पंद्रह मई। देखिए पंद्रह मई को विश्व परिवार दिवस मनाया जाता है, इंटरनेशनल फैमिली डे, ठीक है, सेलिब्रेटेड ऑन फिफ्टींथ मई। जो इस बार का थीम था वो क्या था, फैमिलीज इन डेवलपमेंट, ठीक है, फैमिलीज इन डेवलपमेंट।
अगला है सत्रह मई। देखिए सत्रह मई को विश्व दूरसंचार दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और जो इस बार का थीम था वो क्या था, पहली बार इस, वैसे आपको ध्यान में रखना है आपको कि पहली बार, अभी थीम पे नहीं आते हम लोग, देखिए पहली बार इस दिवस को 1969 में मनाया गया था, ठीक है। 2005 के बाद इसे विश्व दूरसंचार दिवस और सूचना सोसाइटी दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। जो इस बार का विषय था वो था कनेक्ट 2030 सतत विकास लक्ष्यों के लिए आईसीटी, ठीक है। नेक्स्ट पे हम लोग आते हैं, ये है क्या, सत्रह मई। देखिए सत्रह मई को उच्च रक्तचाप दिवस मनाया जाता है और जो इस बार की थीम थी वो थी अपने नंबर जाने, ठीक है, नो योर नंबर। तो इम्पॉर्टेंट है, सत्रह मई इस दिन मनाया जाता है विश्व उच्च रक्तचाप दिवस। अगला है इक्कीस मई। देखिए इक्कीस मई को मनाया जाता है आतंकवाद विरोधी दिवस, बहुत ImportantDay है आतंकवाद विरोधी दिवस। देखिए इक्कीस मई को राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है। यह दिवस भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर मनाया जाता है। Anti terrorism day celebrated on twenty first of May. इसको आपको बहुत अच्छे से याद कर लेना है और विश्व पक्षी प्रवासी दिवस भी आपको बहुत अच्छे से याद कर लेना है। नेक्स्ट है आपके सामने चौबीस मई, ठीक है। चौबीस मई को क्या मनाया जाता है, कॉमनवेल्थ डे, यानी कि राष्ट्रमंडल दिवस, ठीक है। पहले इस दिवस को एम्पायर डे के रूप में जाना जाता था, ठीक है, एम्पायर डे के रूप में जाना जाता था। यह दिन उन सभी देशों द्वारा मनाया जाता है जहां कभी ब्रिटिश साम्राज्य का शासन हुआ करता था, ठीक है। एक सामान्य भविष्य का उद्धार राष्ट्रमंडल दिवस 2020 की थीम है। थीम क्या है, एक सामान्य भविष्य का उद्धार। नेक्स्ट है आपके सामने थर्टी फर्स्ट मई, ठीक है। इस दिन मनाया जाता है विश्व तंबाकू निषेध दिवस, बहुत इंपॉर्टेंट है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस। और इसका विषय था इस बार का हैशटैग टबैको एक्सपोज्ड, ठीक है। थर्टी फर्स्ट में celebrated as no tobacco day, ठीक है। और ये अंतर्राष्ट्रीय लेवल की बात है तो आपको अच्छे से याद कर लेना है। और इस बार साल 2020 की थीम है युवाओं को इंडस्ट्री के हथकड़े से बचाना और उन्हें तंबाकू और निकोटोन के सेवन से रोकना है। बहुत ImportantDay है ये। देखिए आपको कमेंट सेक्शन में एक डे के बारे में बताना है और वो डे है कि विश्व साइकिल डे। ठीक है, हाल ही में इसे सेलिब्रेट किया गया है। तो आपको विश्व साइकिल डे के बारे में जितनी भी जानकारी पता है उसकी थीम से लेकर के और बाकी सारी चीज़ें आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर बताना है। तो देखिए, ये हमारा आज का ImportantDays का फर्स्ट लेक्चर था, जिसमें हमने मई मंथ के कुछ ImportantDays को डिस्कस किया, उनके कुछ फैक्ट को जाने और थीम के बारे में जाना। आप इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को आप लोग लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और ऐसे ही बहुत सारे वीडियो चैनल पे आते रहेंगे, तो आप उन वीडियोस को ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। और जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको कोई डाउट हो तो भी आप पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching. Thank you.